नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज की इस वीडियो में हम फरवरी 2022 में जो आपके ग्रुप डी का एग्जाम प्रस्तावित है उसके लिए एक और मॉक टेस्ट को यहां पर डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो की जो पीडीएफ फाइल होगी वह आपको टेलीग्राम चैनल KV GuruJi पर मिल जाएगी, तो वहां से आप इसके पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। इससे पहले छः मॉक टेस्ट ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, तो अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो आई बटन पर आपको उनकी लिंक मिल जाएगी, वहां से आप उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। वीडियो की हम लोग शुरुआत करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि दिसंबर महीने में Unacademy के ऊपर बहुत ही शानदार ऑफर चल रहा है, यानी कि अगर आप SSC के 12 महीने का कोर्स परचेज करते हैं तो आपको 4 महीने का यहाँ पर एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन मिलेगा। उसी प्रकार से अगर आप 24 महीने का कोर्स लेते हैं तो आपको 8 महीने का एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन यहाँ पर दिया जाएगा। इसी प्रकार से आप देख सकते हैं अन्य जो हमारी कैटेगरी हैं उनमें भी इस समय ऑफर चल रहे हैं। तो अगर आपको Unacademy का कोई भी कोर्स परचेज करना है तो ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप इस नंबर के ऊपर मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं और Unacademy के किसी भी सब्सक्रिप्शन के ऊपर मैक्सिमम Discount आप लोग अवेल कर सकते हैं। 29 दिसंबर से नए बैच भी शुरू हो रहे हैं SSC कैटेगरी में, तो अगर आप SSC के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस कोर्स को भी यहां पर परचेज कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि जब भी आप लोग कोई भी कोर्स खरीदिए तो कोशिश करिए कि आपका सब्सक्रिप्शन 12 महीने या 24 महीने का हो, क्योंकि इसका प्राइस आपके लिए बहुत ही कम होता है। और सबसे ज़रूरी बात कि किसी भी एग्जाम की एक सिस्टमेटिक तैयारी करने में कम से कम आपको 1 से 2 साल का समय तो लगता ही है। Unacademy के ऊपर मेरी लाइव क्लास भी होती है, तो अगर आप इनको ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मेरी प्रोफाइल का लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके Unacademy के ऊपर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो की अब हम करते हैं शुरुआत। पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे गॉस नामक इकाई में मापा जाता है। तो अगर हम लोग गॉस की बात करते हैं तो ये आपके यूनिट होती है चुंबकीय प्रेरण का। किसका? मैग्नेटिक इंडक्शन का जो हमारी यूनिट होती है उसे हम लोग चुंबकीय प्रेरण के नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि प्याज में जो आपको लाल रंग दिखाई देता है ये आपके किसके कारण होता है? तो ध्यान रखिएगा जो लाल रंग होता है ये हमारे होता है एंथोसाइनिन के कारण। किसके कारण? एंथोसाइनिन के कारण प्याज में आपको लाल रंग का वर्णक दिखाई देता है। अगला प्रश्न है कि सरदार सरोवर बांध डैश डैश राज्य में डैश डैश नदी के ऊपर स्थित है। तो सरदार सरोवर बांध की अगर हम बात करें तो ये आपको मिलेगा गुजरात राज्य में और नर्मदा नदी के ऊपर इसका निर्माण हुआ है। तो ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। ये आप देख सकते हैं कि जो हमारी नर्मदा नदी है ये मध्य प्रदेश से निकलती है और उसके बाद में जाकर के बे ऑफ खंबात में गिरती है। तो यहीं पर आपको गुजरात में सरदार सरोवर डैम देखने को मिलेगा। तो ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अगस्त 2020 में आईसीसी के अंपायरों के अंतरराष्ट्रीय पैनल में हमारे भारत की तरफ से किसे पदोन्नत किया गया था? तो नाम इनका जरूर ध्यान रखिएगा, इनका नाम है के एन अनंत पद्मनाभन। क्या नाम है? के एन अनंत पद्मनाभन। ये हमारे भारत के एम्पायर हैं जो कि आईसीसी के अंतर्राष्ट्रीय पैनल में शामिल हो चुके हैं। तो ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं, ये है अनंत पद्मनाभन। अगला प्रश्न है कि कुष्ठ रोग डैश डैश जीवाणु के कारण होता है। तो पहले तो आपको यही ध्यान रखना है कि जो लिप्रोसी नाम की डिसीज होती है ये होती है बैक्टीरिया के कारण, और बैक्टीरिया का नाम क्या है? तो इसका नाम है माइकोबैक्टीरियम लेप्रे। क्या नाम है? माइकोबैक्टीरियम लेप्रे इसका नाम है। तो ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जो हमारे गर्म रक्त वाले जंतु होते हैं वे अपने शरीर के तापक्रम को क्या करते हैं? तो ध्यान रखिएगा, जो भी हमारे वार्म ब्लड वाले एनिमल होते हैं ये आपके इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अपने शरीर का तापमान एक सा बनाए रखते हैं, यानी कि बाहर का तापमान कुछ भी हो ये अपने शरीर के तापमान को मेंटेन रखते हैं। और यही खास बात होती है हमारे गर्म रक्त वाले जीवों की। ऑप्शन यहाँ पर फिलहाल सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा जीव अन्य तीन जीवों के वर्ग का नहीं है? तो ऐसे प्रश्न थोड़े से टफ होते हैं, तो फिलहाल के लिए ध्यान रखिएगा कि जो यहाँ पर केकड़ा है वह इन तीनों के वर्ग का नहीं है, यानी कि ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। आप देख सकते हैं कि अगर हम लोग केकड़े की बात करते हैं तो ये आता है मेलेकोस्ट्रेका वर्ग से। उसी प्रकार से वर्थु हो गया, बिच्छू हो गया, मकड़ी हो गया, ये सारे हमारे आर्कनीडा समूह के जंतु हैं। ऑप्शन यहाँ पर फिलहाल ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किस मुगल बादशाह ने मकसूदाबाद नामक शहर का निर्माण किया जो बाद में मुर्शिदाबाद के नाम से प्रसिद्ध हुआ? तो ध्यान रखिएगा, इस शहर को बसाया था अकबर ने। किसने? अकबर के द्वारा मकसूदाबाद का निर्माण किया गया था। तो ऑप्शन यहाँ पर हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा, मुर्शिदाबाद जिसे हम लोग मकसूदाबाद भी कहते हैं, सोलहवीं सेंचुरी में इसको मुगल सम्राट अकबर ने स्थापित किया था। तो ऑप्शन यहाँ पर बी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि उन्नीस सौ उनसठ में भारत की केंद्र सरकार ने भारत के संविधान के डैश डैश के तहत केरल में शासन अपने हाथों में लिया था। तो आप सभी को पता होगा कि केंद्र सरकार दो अनुच्छेद के अंतर्गत किसी भी राज्य में राष्ट्रपति शासन लगा सकती है। तो एक तो अनुच्छेद होता है 356 और एक हमारा है अनुच्छेद 365।
दोनों के बारे में ध्यान रखिएगा। ऑप्शन फिलहाल यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मीथेन गैस का उत्पादन करने वाला निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र है? तो मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, चाहे सीएनजी हो, चाहे आपका बायोगैस हो, या फिर दलदली भूमि हो, कोयले की जो हमारी खान होती है, या फिर धान का खेत होता है, इन सभी से निकलती है मीथेन गैस। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो ध्यान रखेंगे। ऑप्शन यहाँ पर फिलहाल बी हो जाएगा करेक्ट। मीथेन गैस की बात करें तो ये हमारे एल्केन समूह का कंपाउंड होता है और इसका फार्मूला होता है सी एच फोर, तो ये ध्यान रखिएगा, बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। अब थोड़ा आप लोग इससे ध्यान से देखेंगे। देखिए, एक तरफ हमारा कंपाउंड दिया गया है, दूसरी तरफ दिया गया है कि उसका नाम क्या है या फिर उसके काम क्या है। तो अगर हम लोग बात करते हैं ड्राई आइस की, तो इसे कार्बन डाइऑक्साइड कहा जाता है, बिल्कुल करेक्ट है। कीरोटीन की बात करते हैं तो ये हमारी बाह्य त्वचा में पाया जाने वाला प्रोटीन है, बिल्कुल सही है। मस्टर्ड गैस की बात करें तो ये आपका रासायनिक युद्ध में प्रयोग होने वाला एक विषैला द्रव है। लेकिन अगर हम लोग फ्लोरीन्स की बात करते हैं तो फ्लोरीन्स में आपको फ्लोरीन नहीं मिलेगा। ध्यान रखिएगा कि फ्लोरीन्स आपके कार्बन का एक एलोट्रॉप होता है, जैसे ग्रेफाइट है, जैसे डायमंड है, उसी प्रकार से फ्लोरीन कार्बन का एक एलोट्रॉप है। तो ऑप्शन यहाँ पर हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि स्वतंत्र भारत में जो पहला विधि आयोग है, यानी कि जो हमारे यहाँ का पहला लॉ कमीशन था, वो कब स्थापित किया गया था? तो लॉ कमीशन की बात करें, ये स्थापित हुआ था 1956 में। ऑप्शन यहाँ पर फिलहाल ए हो जाएगा करेक्ट। वैसे अगर आपसे ये पूछा जाए कि पहली बार हमारे यहाँ पर लॉ कमीशन कब आया था, तो ये आपका बना था ब्रिटिश शासन के दौरान चार्टर एक्ट 1833 के जरिए। तो उस समय इसके जो अध्यक्ष थे वो थे लॉर्ड मैकाले। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि हमारा लॉ कमीशन स्वतंत्र भारत में कब बना था, तो ये आपका हो जाएगा 1955-56। ऑप्शन यहाँ पर ए होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत में भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ यानी कि जो फिक्की है, इसकी स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो फिक्की की बात करें, ये स्थापित हुआ था 1927 में, यानी कि ऑप्शन बी होगा आपका करेक्ट। ये देख सकते हैं कि 1927 में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा और अभी इसी दिसंबर महीने में इसके नए हमारे अध्यक्ष बने हैं, उनका नाम क्या है ये आप लोग नीचे कमेंट में बताइएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस एक प्रकार के तरंगों का यूज रात्रि दृष्टि उपकरण में किया जाता है? यानी कि अगर आपको रात में देखना है तो आप लोग किस वेव का प्रयोग करेंगे? ये हमारी होती है इंफ्रारेड वेव। कौन सी? इंफ्रारेड वेव का यूज किया जाता है रात में देखने के लिए। तो ऑप्शन फिलहाल के लिए सी हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि 2021 में जो ढाका मैराथन हुआ है, इसमें चौथा स्थान किस व्यक्ति ने प्राप्त किया? तो काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखिएगा चौथा स्थान मिला था इसमें जिगमेट डोलमा को। किसे? जिगमेट डोलमा को मिला था। तो ऑप्शन यहाँ पर फिलहाल बी हो जाएगा करेक्ट। तो 1972 में जो आपके बांग्लादेश के जनक थे शेख मुजीबुर रहमान, तो इन्हीं के जेल वापसी के उपलक्ष्य में इसका आयोजन किया गया था। अगर हम बात करें तो पुरुष वर्ग में हिचम लखोई रहे थे टॉप पर, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि लद्दाख पुलिस में जो एसपीओ है जिगमेट डोलमा, ये रही थी इसमें चौथे स्थान पर। तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि स्पष्ट रूप से प्रतिध्वनि सुनने के लिए परावर्तित सतह और सुनने वाले के मध्य कम से कम कितनी दूरी होनी चाहिए? तो जो आप इको सुनते हैं कमरे वगैरह में, इसके लिए जो दूरी है वो आपकी होनी चाहिए 16.5 मीटर। कितनी? 16.5 मीटर। तो ऑप्शन यहाँ पर फिलहाल डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है, ऐसा उपकरण जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर दे वह आपके क्या कहलाता है? तो ऐसे उपकरण का जो हमारे प्रकार होता है इसे हम लोग कहते हैं बैटरी। क्या है? बैटरी होती है जो कि रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदल देती है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जब जल में साधारण नमक मिलाया जाता है तो पानी के क्वथनांक और हिमांक बिंदुओं पर क्रमशः क्या प्रभाव पड़ता है? आपको याद होगा, इससे पहले भी मैंने आपको बताया था कि जब भी हम लोग पानी में नमक को मिला देते हैं तो इसका जो हिमांक बिंदु है वो आ जाता है नीचे, यानी कि जो पानी हमारा जीरो डिग्री सेल्सियस पर जम रहा था अब वह उससे नीचे जाकर के जमेगा। तो इस प्रकार से ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। यानी कि जो क्वथनांक बिंदु है, जैसे कि पानी अगर आपका 100 डिग्री सेल्सियस पर उबल रहा था तो अब ये 100 डिग्री से ऊपर उबलेगा, लेकिन अगर हम लोग हिमांक की बात करते हैं तो ये आपका जीरो डिग्री से चला जाता है नीचे। तो कह सकते हैं कि क्वथनांक हमारा बढ़ जाएगा और जो हिमांक है वो यहाँ पर घटेगा, तो डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2020 में बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने किस राज्य में चार धाम परियोजनाओं के लिए 440 मीटर लंबी सुरंग का निर्माण किया? तो ये जो आपकी सुरंग है इसका निर्माण किया गया है उत्तराखंड में। कहां पर हुआ है? उत्तराखंड में। तो ऑप्शन डी सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। ध्यान रखिएगा कि आपके ऋषिकेश धराकू रोड पर इसका निर्माण हुआ है और नाम इसका है चंबा टनल। तो ऑप्शन सी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि 2020 के लिए संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या पुरस्कार प्राप्त करने वाला पहला भारतीय संस्थान कौन बना? तो पहले भारतीय संस्थान की बात करें, इसका नाम है हेल्प एज इंडिया। क्या नाम है? हेल्प एज इंडिया इसका नाम है। तो फिलहाल के लिए हमारा डी होगा यहाँ पर करेक्ट। ये देख सकते हैं कि हेल्प एज इंडिया जो कि हमारे यहाँ का संस्थान है, इसको वृद्धों की मदद करने के लिए ये पुरस्कार दिया गया है। वहीं पर अगर हम लोग व्यक्तिगत श्रेणी की बात करें तो भूटान की जो हमारी क्वीन मदर हैं सांगे वांगचुक, इनको ये पुरस्कार मिला है। तो ऑप्शन फिलहाल डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? आपसे कहा गया है एसी और कूलर के बारे में। तो ध्यान रखिएगा आप लोग कि जो हमारी एसी होती है यानी कि एयर कंडीशनर होती है, ये आपके ह्यूमिडिटी को कंट्रोल कर सकती है, लेकिन अगर हम लोग कूलर की बात करते हैं तो ये केवल तापक्रम को कंट्रोल कर सकता है। ऑप्शन फिलहाल के लिए यहाँ पर सी होगा करेक्ट। तो ऑप्शन फिलहाल बी दिया गया है, लेकिन आप लोग ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर ऑप्शन सी होगा करेक्ट। जो हमारा एसी होता है वो आपके ह्यूमिडिटी को कंट्रोल करता है, जबकि जो कूलर होता है वो आपके तापक्रम को कंट्रोल करता है। तो ऑप्शन यहाँ पर हमारा सी हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किसी व्यक्ति का जो पूरा प्रतिबिंब है इसे देखने के लिए एक समतल दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई कितनी होनी चाहिए? तो ध्यान रखिएगा, अगर हम लोग समतल दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई की बात करें तो ये आपके व्यक्ति की ऊंचाई की होनी चाहिए आधा। कितना? व्यक्ति के ऊंचाई की आधी होनी चाहिए। ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं कि अगर किसी व्यक्ति को अपनी पूरी इमेज मिरर में देखनी है तो इसकी जो ऊंचाई है उसके आधी होनी चाहिए हमारे मिरर की ऊंचाई। तो ऑप्शन यहाँ पर फिलहाल बी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अक्टूबर 2020 में किस राज्य की सरकार ने ग्रामीण क्षेत्रों के लिए डिजिटल सेतु प्रोग्राम को लॉन्च किया? तो ये जो डिजिटल सेतु प्रोग्राम है इसको लॉन्च किया है हमारे बिहार की, गुजरात की सरकार ने। ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। तो भारत नेट प्रोजेक्ट जो आपके केंद्र सरकार का है उसी के अंतर्गत डिजिटल सेवा सेतु प्रोग्राम लॉन्च किया है गुजरात ने। बी होगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जो सतहत्तरवां गोल्डन ग्लोब्स अवार्ड दिया गया 2020 में, इसके लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे मिला? तो ये जो पुरस्कार है ये मिला था जोकिन फिनिक्स को। ध्यान रखिएगा, चाहे आपसे बाफ्टा पूछा जाए 2020 का, गोल्डन ग्लोब्स पूछा जाए या फिर आपसे पूछा जाए ऑस्कर, सारे पुरस्कारों में जोकिन फिनिक्स हमारे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता रहे थे जिन्होंने जोकर मूवी में अभिनय किया था। तो ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए कि बेस्ट मूवी कौन सी रही थी उस समय, तो 1917 थी। बेस्ट अभिनेत्री रही थी रेनी जलवेगर। तो ये आपको ध्यान रखना है, फिलहाल बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किस धातु से बनाई मिश्र धातु को हवाई जहाज और रेल के डिब्बों में पुर्जों में काम लिया जाता है? तो ये जो हमारी मिश्र धातु होती है ये बनी होती है एल्यूमिनियम की। खास बात क्या होती है एल्यूमिनियम की, आपने देखा होगा कि जो भी हमारे पदार्थ एल्यूमिनियम के बनाए जाते हैं उनका वजन हल्का होता है, यानी कि वेट उनका काफ़ी कम होता है और वहीं पर दूसरी तरफ उसमें काफ़ी मजबूती भी होती है। तो इसीलिए एल्यूमिनियम के मेटल का यूज, एलॉय का यूज किया जाता है। सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 1945 में नागासाकी में गिराए गए बमों में कौन सा विस्फोटक यूज किया गया था? तो काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। नागासाकी में जो आपके बम गिराए गए थे इसमें यूज हुआ था प्लूटोनियम का। किसका? प्लूटोनियम का यूज हुआ था। तो ऑप्शन फिलहाल के लिए बी हो जाएगा करेक्ट। देख सकते हैं कि 6 अगस्त 1945 को जापान के हिरोशिमा पे बम गिराया गया था जिसका नाम लिटिल बॉय है, और 9 अगस्त को नागासाकी पे गिराया गया था जिसके बम का नाम था फैट मैन। तो नाम भी आपसे पूछे जाते हैं, फिलहाल यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि विजय अमृतराज और आनंद अमृतराज ये आपके कौन से खेल से संबंधित हैं? तो विजय अमृतराज और आनंद की बात करें, ये दोनों हमारे देश के लॉन टेनिस के खिलाड़ी रहे थे, यानी कि टेनिस के प्लेयर थे। ऑप्शन यहाँ पर फिलहाल डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि प्रसिद्ध वैज्ञानिक लुई पाश्चर किस देश के नागरिक थे? तो लुई पाश्चर की बात करें, ये हमारे नागरिक थे फ्रांस के। कहाँ के? फ्रांस के नागरिक थे। तो ऑप्शन फिलहाल ए हो जाएगा करेक्ट। आप सभी को पता होगा कि जो हमारे दूध के पाश्चरीकरण में जो आपका प्रक्रिया यूज होता है उसी की खोज की गई थी लुइस पाश्चर के द्वारा, जिनका जन्म हुआ था फ्रांस देश में। तो ध्यान रखेंगे ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि पानी के 4 डिग्री सेल्सियस पर हमारा जो शरीर है वो तैरता है, यदि तापमान 100 डिग्री सेल्सियस हो जाए तो आपका क्या होगा? ध्यान रखिएगा इस स्थिति में जो हमारा शरीर है वह आपके पानी में डूब जाएगा। अच्छा, अब रीजन क्या होता है ये भी थोड़ा समझिए। देखिए, अगर हम लोग पानी के 4 डिग्री सेल्सियस की बात करते हैं तो उस समय हमारे पानी की डेंसिटी ज़्यादा होती है, जबकि जो शरीर है उसकी डेंसिटी होती है कम। लेकिन पानी को हम लोग जैसे जैसे गर्म करते जाते हैं पानी की जो डेंसिटी है वो कम होती जाती है और उसकी तुलना में शरीर की डेंसिटी हो जाती है ज़्यादा। और इसीलिए जब भी आप लोग पानी में कोई भी ऐसा पदार्थ डालते हैं जिसकी डेंसिटी पानी से ज़्यादा हो तो वह चीज़ आपकी डूब जाती है। तो इसीलिए ऑप्शन यहाँ पर ए हमारा हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा जलप्रपात झारखंड राज्य में स्थित है? तो झारखंड की बात करें, यहाँ पर आपको मिलेगा हुंडरू जलप्रपात। कौन सा? हुंडरू जलप्रपात। तो ऑप्शन फिलहाल के लिए डी हो जाएगा करेक्ट। बाकी सबके बारे में भी ध्यान रखिएगा, जैसे कि अगर हम लोग चुलिया वाटरफॉल की बात करें तो ये आपको चंबल नदी में मिलेगा, कहाँ पर? राजस्थान में।
जोग जलप्रपात की बात करें तो ये आपको कर्नाटक में मिलेगा शरावती नदी के ऊपर। इसी प्रकार से दूध सागर की बात करें तो ये आपको गोवा में मांडोवी नदी के ऊपर मिलेगा। और हुंडरू जलप्रपात की बात करें तो ये आपको मिलेगा रांची के बगल सुवर्ण रेखा नदी पर। तो ध्यान रखेंगे सभी के बारे में, फिलहाल डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा संगठन अर्थविज्ञान में नोबल मेमोरियल पुरस्कार प्रदान करता है? तो अर्थविज्ञान यानी कि हम लोग इकोनॉमिक्स की बात कर रहे हैं और ये दिया जाता है आपके the Royal Swedish Academy of Sciences के द्वारा। ऑप्शन फिलहाल के लिए हमारा बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो ये देख सकते हैं कि जो हमारे छह फील्ड में नोबेल पुरस्कार दिया जाता है ये कौन-कौन सी संस्थान देती है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग भौतिक और रसायन की बात करें तो ये देती है रॉयल स्वीडिश विज्ञान अकादमी। तो ऑप्शन यहाँ पर हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जो हमारे शरीर में राइबोसोम्स होते हैं ये आपके किसके बने होते हैं? तो राइबोसोम्स की बात करें ये बने होते हैं आरएनए प्लस प्रोटीन से। किससे? राइबोज न्यूक्लिक अम्ल और प्रोटीन से मिलकर के राइबोसोम्स का निर्माण होता है। तो ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। आप सभी को यह पता होगा कि राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहा जाता है और पैलाडे महोदय के द्वारा राइबोसोम की खोज की गई थी। तो ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि बीसीजी का पूरा नाम क्या है? बीसीजी का टीका लगता है बचपन के समय और इसकी जिन्होंने खोज की थी उसी के नाम पर इसका नाम रखा गया है और खोज करने वाले व्यक्ति थे बैसिलस कैलेमिटी और ग्यूरोन, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। अगर हम लोग बात करते हैं बीसीजी की तो ध्यान रखिएगा छोटे बच्चों को ये टीका लगाया जाता है उनके जन्म लेने के तुरंत बाद और ये हमारे ट्यूबरकुलोसिस रोग से रक्षा के लिए होता है। तो ध्यान रखेंगे ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि डीएनए की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? डीएनए की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसकी खोज की गई थी फ्रेडरिक मिसर के द्वारा। आप में से कई सारे लोग हैं जो कि इसका उत्तर वाटसन और क्रिक करेंगे, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि डीएनए की खोज फ्रेडरिक और मिसर के द्वारा की गई थी, जबकि जो हमारे डीएनए का डबल हेलिकल स्ट्रक्चर होता है उसके बारे में बताया था वाटसन और क्रिक ने। तो यहाँ पर ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं कि 1860 के आसपास हमारे स्विट्जरलैंड के एक केमिस्ट थे फ्रेडरिक मिसर, उन्होंने इसकी खोज की थी और उसके बाद में वाटसन और क्रिक महोदय के द्वारा डीएनए के डबल हेलिकल स्ट्रक्चर के बारे में बताया गया था। तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जो आपके बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ फोडोंग मठ है ये आपको कहां पर देखने को मिलेगा? तो फोडोंग मठ की बात करें ये हमारा स्थित है सिक्किम राज्य में। ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं कि ये हमारा फोडोंग मठ है जो कि आपको सिक्किम में देखने को मिलेगा।
अगला प्रश्न है कि 1832 में दामिन एकोह के रूप में सीमांकित भूमि का एक बड़ा क्षेत्र डैश डैश की भूमि के रूप में घोषित किया गया था। तो ये घोषित किया गया था अंग्रेजों के द्वारा, दामिन एकोह इसका नाम रखा गया था और ये हमारे था संथालों का एक क्षेत्र। तो ध्यान रखेंगे डी हो जाएगा फिलहाल यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि स्मरण शक्ति की हानि किसके नष्ट होने से होती है? तो अगर हम लोग बात करें स्मरण शक्ति की हानि के बारे में, तो अगर आपके माइंड का यहाँ पर सेरेब्रम नष्ट हो जाता है तो इससे जो आपकी याद रखने की क्षमता है, यानी कि जो आपकी मेमोरी पावर है, वह यहाँ पर हो जाती है समाप्त। तो ऑप्शन फिलहाल के लिए ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जलीय वातावरण में सूक्ष्म जंतु और पादपों को सम्मिलित रूप में कहते हैं, इन्हें क्या कहा जाता है? तो इन्हें कहा जाता है प्लवक, यानी कि प्लैंकटन कहा जाता है। आप सभी को यह ध्यान रखना है कि जहां पर भी आपके प्लैंकटन ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं वहां पर आपका जो फिशरी उद्योग है वो काफ़ी ज़्यादा फलीभूत होता है। तो ऑप्शन यहाँ पर प्लैंकटन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि उस वैज्ञानिक का क्या नाम है जिसने मधुमक्खियों के संचारण की भाषा का पता लगाया था? तो ध्यान रखिएगा इनका नाम है यहाँ पर कार्ल वान फ्रिस। क्या नाम है? कार्ल वान फ्रिस इनका नाम है। इन्होंने आपके मधुमक्खियों के संचारण की भाषा का पता लगाया था। तो ऑप्शन फिलहाल के लिए बी हो जाएगा करेक्ट। बात करते हैं कार्ल वान फ्रिस की, तो ध्यान रखिएगा 1886 में इनका जन्म हुआ था वियना में, यानी कि ये ऑस्ट्रिया के वैज्ञानिक थे और इनकी इस खोज के लिए 1973 में इनको नोबेल पुरस्कार भी मिल चुका है चिकित्सा का। तो ऑप्शन फिलहाल के लिए बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य है जो कि सूरजमुखी की खेती में अग्रणी है? सूरजमुखी की बात करें यानी कि सनफ्लावर की बात करें तो इसकी सबसे ज्यादा खेती आपको मिलेगी कर्नाटक में। कहां पर होती है? कर्नाटक में होती है। तो ऑप्शन यहां पर हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। देख सकते हैं कि सूरजमुखी का जो हमारे देश में सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है वो आपका कर्नाटक है। इसके अलावा आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, इन सभी राज्यों में भी सूरजमुखी का उत्पादन होता है। तो ऑप्शन फिलहाल बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय लोक सेवा आयोग यानी कि जो हमारे यूपीएससी के चेयरमैन होते हैं, जिस पर इस समय प्रदीप कुमार जोशी साहब हैं, इनका कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो ध्यान रखिएगा इनका जो कार्यकाल है वो आपका होता है छह वर्ष या फिर पैंसठ वर्ष की आयु, जो भी इसमें पहले होगा उसी के अनुसार ये हो जाते हैं सेवानिवृत्त। तो ऑप्शन फिलहाल सी हो जाएगा करेक्ट। अच्छा, यूपीएससी के पहले चेयरमैन का नाम भी पूछा जाता है, तो ध्यान रखिएगा यूपीएससी के जो पहले चेयरमैन थे उनका नाम था रॉस बार्कर। तो यहां पर फिलहाल सी होगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि जंपिंग जीन्स को अब हमारे क्या कहा जाता है? तो जंपिंग जीन्स की बात करें, इन्हें कहा जाता है ट्रांसपोसेंस। क्या कहा जाता है? ट्रांसपोसेंस कहा जाता है। तो ऑप्शन फिलहाल के लिए डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। इसकी खोज किसने की थी? तो हमारे एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम बारबेरा मी क्लिंटक है, इन्हीं के द्वारा आपके जंपिंग जीन को खोज की गई थी। ऑप्शन फिलहाल डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि आनुवंशिक यांत्रिकी यानी कि जो जेनेटिक इंजीनियरिंग होता है उसमें आपके किसका अध्ययन किया जाता है? तो अगर हम लोग जेनेटिक इंजीनियरिंग की बात करें तो इसमें आपके जो हमारा कोई भी जीव होता है उसके जीन्स में किया जाता है परिवर्तन। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन यहां पर ए हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि एलोरा की जो गुफाएं हैं उसमें आपको कितने मठ और मंदिर देखने को मिलेंगे? तो एलोरा की गुफाओं की बात करें, इसमें आपको टोटल 34 मठ और मंदिर देखने को मिलेंगे। ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं कि महाराष्ट्र के औरंगाबाद में एलोरा के जो हमारे मंदिर हैं वो स्थित हैं। इसमें आपको तीनों धर्म की गुफाएं मिलेंगी, जैसे कि जैन गुफाओं की संख्या यहाँ पर 5 है, हिंदू धर्म की जो गुफाएं हैं इनकी संख्या 17 है और बौद्ध धर्म की जो गुफाएं हैं इनकी संख्या है 12। तो टोटल इनकी संख्या 34 है। ध्यान रखिएगा ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस संस्थान को नेशनल इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट की श्रेणी में Atal ranking of institution on innovation achievement 2020 में पहला रैंक मिला था? तो ये जो हमारा संस्थान है इसका नाम है आईआईटी मद्रास। क्या नाम है? आईआईटी मद्रास इसका नाम है। तो फिलहाल बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। 2020 में दूसरी बार इस रैंकिंग को जारी किया गया था, जिसमें आईआईटी मद्रास आपका शीर्ष पर था, आईआईटी बॉम्बे था दूसरे पर और आईआईटी दिल्ली रहा था यहाँ पर तीसरे स्थान पर। तो ऑप्शन फिलहाल बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो इस प्रकार से एक और प्रैक्टिस सेट को हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया है। पूरे यूट्यूब पर मेरे हिसाब से आपके लिए यह सबसे अच्छी प्रैक्टिस सेट है। तो अगर आप लोग पूरे वीडियो को ध्यान से देखते हैं, जो पीडीएफ मिलती है उसको रिवाइज करते हैं, तो आप यहाँ पर 45 में से मैक्सिमम स्कोर कर सकते हैं ग्रुप डी के एग्जाम में। तो वीडियो को अगर आपने यहाँ तक देखा है तो नीचे कमेंट में लिखिएगा yes I can do it. Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।